Hello everyone, welcome to Tubeaffairs. इस वीडियो में हम बात करेंगे rbi in news. RBI से जुड़े जो भी न्यूज़ है banking awareness के, उसके बारे में हम बात करेंगे इस वीडियो में। Last three month, last three month के rbi in news banking related जो भी RBI से रिलेटेड न्यूज़ है, बैंकिंग, फाइनेंस, इकोनॉमी, इसके न्यूज़ के बारे में हम बात करेंगे और इससे एग्जाम में सवाल पूछे जाते हैं। Upcoming exams IBPS PO mains, rbi assistant, sbi po mains और फिर आने वाले sbi clerk मेंस, सभी के लिए हेल्पफुल रहेंगे। तो ये पार्ट वन है, इसके बाद फिर पार्ट टू आएगा। और इसके साथ साथ आपके upcoming exams IBPS PO mains के लिए भी current affairs और GA सीरीज भी वीडियो आएंगे और banking awareness एज यूजुअल इस चैनल पे आ रहे हैं, तो उन्हें भी आप ज़रूर देखिए। Banking awareness का एक डेडिकेटेड प्लेलिस्ट है, स्टैटिक बैंकिंग भी और करंट बैंकिंग भी। तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो को। Rbi in news last three month part one. जो फर्स्ट न्यूज़ है हम शुरुआत करते हैं उससे। तो पहला क्या है, RBI फाइनेंशियल स्टेबिलिटी रिपोर्ट। तो RBI का जो फाइनेंशियल स्टेबिलिटी रिपोर्ट, इसमें क्या था इंपॉर्टेंट टर्म, इसमें यह कहा गया था बैंक का जो बैड लोन्स है, the banks bad loans have reached their ten year lowest level in 2023। Bank का जो बैड लोन है ये 10 वर्षों में सबसे निचले स्तर पर गया। ठीक है, तो ऐसे सवाल किस तरीके से ट्विस्ट करके पूछे जा सकते हैं। बैंक का जो बैड लोन है ये 10 वर्ष में सबसे निचले स्तर पर गया RBI के फाइनेंशियल स्टेबिलिटी रिपोर्ट में, जिसमें कहा गया कि एससीबी शेड्यूल्ड कमर्शियल बैंक का जो ग्रॉस नॉन परफॉर्मिंग एसेट्स है, जीएनपीए है, ratio continued its down trend and fell to a 10 year low of 3.9%। तो जो 10 वर्ष का जो सबसे लोएस्ट ये था, लोएस्ट फिगर, उसमें 3.9% तक गया बैंक का bad loan in March 2023। And the net non performing assets N NPA ratio decline to 1% of the total loans. तो दो टर्म हो गया, एक तो ये कि 10 वर्षों में सबसे निचले स्तर पर गया और इसका जो ये था परसेंटेज के टर्म में 3.9% तक गया ग्रॉस नॉन परफॉर्मिंग एसेट्स, और नेट एनपीए गया 1% पे। उसके बाद CRAR, capital to risk weighted assets ratio, CRAR of UCB Urban Cooperative Bank rose to 16.5%, while that of NBFC non-banking financial company is 27.5%. Bad loan की बात करें तो क्या होता है, loan from a bank that have not paid interest for more than 90 days, 90 दिनों तक जो इंटरेस्ट पेमेंट नहीं होता उसे बैड लोन या फिर नॉन परफॉर्मिंग एसेट्स के कैटेगरी में रखा जाता है। तो ये था RBI का financial stability report. Next news है RBI floating rate bond interest. Floating rate bond interest, इसमें RBI ने क्या किया, जो रेट है फ्लोटिंग रेट बॉन्ड इंटरेस्ट, इसे हाई किया 8.05% पर विथ इफेक्टिव फ्रॉम 1 जुलाई 2023। 1 जुलाई 2023 से जो फ्लोटिंग रेट बॉन्ड इंटरेस्ट है इसमें बढ़ोतरी की RBI ने 8.05% से।
Residents, individuals and Hindu undivided families can invest in these bonds with minimums of rupees 1000 with no extra limit. इसमें इन्वेस्ट कर सकते हैं जो कॉमन पीपल हैं वो लोग, रेसिडेंट्स, इंडिविजुअल्स और Hindu undivided families can invest in this bonds with minimum of 1000 with no extra limits. Floating rate, देखो नाम है इसका फ्लोटिंग रेट बॉन्ड, ऐसा डेट इंस्ट्रूमेंट है that does not have a fixed coupon rate, क्योंकि नाम ही इसका फ्लोटिंग रेट बॉन्ड इंटरेस्ट जो कि चेंज होता है, but its interest rate fluctuates based on the benchmark the bond is drawn. जैसा मार्केट का स्थिति रहेगा, जिस, अ, टाइम पे बॉन्ड खरीदा जाएगा उस समय क्या रेट रहता है उसके हिसाब से ये फ्लक्चुएट करता है, इसलिए इसका नाम है फ्लोटिंग रेट बॉन्ड इंटरेस्ट। और इसको हाई किया RBI ने 8.05% पे। और ये भी आपको याद रखना है कि 1000 मिनिमम, मिनिमम लिमिट है इन्वेस्ट करने के लिए। नेक्स्ट है RBI allowed issue drafts to bank for card network portability. बैंकों को कार्ड नेटवर्क पोर्टेबिलिटी के लिए निर्देश दिया है RBI ने डेबिट क्रेडिट प्रीपेड कार्ड्स के लिए विथ इफेक्टिव फ्रॉम 1 अक्टूबर 2023, 1 अक्टूबर 2023 से। कार्ड नेटवर्क पोर्टेबिलिटी क्या होता है, जैसे कि आपके पास अकाउंट एक ही बैंक का अलग-अलग कार्ड से आप यूज कर सकते हैं। Card refers to the ability of consumer to transfer their card accounts from one network to another. जैसे कि एग्जिस्टिंग कार्ड अकाउंट रखना है, बैलेंस रखना है, लेकिन अलग-अलग पेमेंट से आप उसको ट्रांजैक्ट कर सकते हैं। जैसे आपको अकाउंट नंबर एक ही रहेगा लेकिन आप उसको किसी भी कार्ड से यूज कर सकते हैं ट्रांजैक्शन के लिए। जैसे सेम होता है, आपका नंबर एक ही रहता है लेकिन आप नेटवर्क बदल लेते हैं, टेलीकॉम नेटवर्क को बदल लेते हैं। उसी तरीके से कार्ड में है, आपका अकाउंट नंबर एक ही रहेगा लेकिन आप उसको अलग पेमेंट कार्ड से आप उसको यूज कर सकते हैं कार्ड नेटवर्क पोर्टेबिलिटी से। तो इसको जारी किया बैंकों ने 1 अक्टूबर 2023 से। अगला न्यूज़ है, as per RBI economic research data, India needs average annual growth rate of 7.6% for the next 25 years to become developed nation. RBI ने जारी किया कि भारत अगले 25 वर्ष में डेवलप्ड नेशन बनने के लिए इंडिया को जो एवरेज एनुअल ग्रोथ रेट होना चाहिए वो होना चाहिए 7.6% का। RBI इसके पेपर इंडिया एट 100 में बताया गया है कि indicative road map for enabling India to become a developed country by 2047-48, 2047-48 तक एक डेवलप्ड नेशन बनने के लिए जो एनुअल ग्रोथ रेट होना चाहिए वो होना चाहिए 7.6%, which would require India's real GDP to grow at 7.6% per annum over the next 25 years. तो भारत का जीडीपी 7.6% से बढ़ना चाहिए अगले 25 सालों में, raising its current per capita GDP of 2500 US dollar to 22,000 US dollar, यानी कि ढाई हज़ार यूएस डॉलर से बाईस हज़ार यूएस डॉलर होना चाहिए, जिसमें से 8.8 टाइम्स बढ़ोतरी होगी। तो ये RBI ने ऐसा कहा है, अगले 25 वर्षों में डेवलपमेंट के लिए ये होना चाहिए, बाईस हज़ार यूएस डॉलर का जीडीपी होना चाहिए, 7.6% का एनुअल ग्रोथ रेट होना चाहिए दो हज़ार सैंतालीस अड़तालीस तक डेवलप नेशन बनने के लिए।
नेक्स्ट है RBI, अब देखिए ये चीज़ पूछा था IBPS clerk मेंस में, आई RBI से जुड़ी चीज़ें जरूर पूछा जाता है बैंक मेंस एग्जाम में। RBI includes which country? Nong Hyup bank. Nong Hyup bank ये साउथ कोरिया का बैंक है। इस बैंक को, अ, ये किया है, एफिलिएशन दिया है RBI ने। South Korean bank to be listed in scheduled bank list under the second schedule of RBI act 1934। तो नोंग हायू बैंक जो है साउथ कोरिया का, ये शेड्यूल्ड बैंक की लिस्ट में अब आएगा as per second schedule of RBI act 1934। इसकी स्थापना हुई थी 2012 में। ये, ये कमर्शियल बैंक है जिसका हेडक्वार्टर कहाँ है? सियोल में है। Nong Hyup bank is the sixth Korean bank conducting business in India. तो ये छठा साउथ कोरियन बैंक है जो कि भारत में अपना बिजनेस कंडक्ट कर रहा है। हेडक्वार्टर इसका नोएडा में है। To be scheduled commercial bank, banks का पेड अप कैपिटल और collected fund must be at least of 5 lakh, 5 lakh होना चाहिए मिनिमम पेड अप कैपिटल और कलेक्टेड फंड। तो नोंग हायू बैंक IBPS clerk में से पूछा गया था, साउथ कोरिया का ये बैंक है, भारत में ऑपरेट करेगा और ये छठा बैंक है कोरिया का जो कि भारत में बिजनेस कर रहा है। नेक्स्ट है अगला news, RBI sectoral deployment of bank credit. Bank credit से रिलेटेड न्यूज है। द टोटल बैंक क्रेडिट जो है food credit plus non food credit grew at 16.2% from 14.2% from June 2022, यानी कि एक वर्ष में 16.2% ग्रो हुआ total bank credit. Bank credit में होता है फूड क्रेडिट और नॉन फूड क्रेडिट, इस पे भी बात करेंगे। Credit to agriculture and allied activities improve to 19.7% एक वर्ष में। Credit to industry registered at growth, growth of 8.1%। Aviation sector में सबसे बढ़ोतरी हुआ 93.4% के साथ। Increase gross credit reaching to 42,000 crore. ठीक है, यानी कि जितने भी तर-, तरह का क्रेडिट है इसके बारे में RBI ने बताया। फूड क्रेडिट क्या होता है? Lending provided by bank to FCI for procurement of food grains. जो फूड ग्रेन्स के लिए जो लेंडिंग किया जाता है वो फूड क्रेडिट होता है। नॉन फूड क्रेडिट क्या होता है? जो कि नॉन फूड क्रेडिट जैसे loan sectors, agriculture, industry, services, इन्हें जो क्रेडिट लेंडिंग होता है वो होता है नॉन फूड क्रेडिट। अगला न्यूज़ है RBI handed contract to McKinsey and Accenture. McKinsey और एसेंचर को RBI ने कॉन्ट्रैक्ट हैंड ओवर किया 91 करोड़ का। Company to use artificial intelligence and machine learning for improving regulatory supervision, बैंकों के लिए, RBI के लिए। तो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस और मशीन लर्निंग को बढ़ावा देने के लिए कॉन्ट्रैक्ट दिया मैकिन्जी और एसेंचर को 91 करोड़ का। For use of advance analytics, artificial intelligence, machine learning for huge database, regulatory supervision over banks and NBFC.
नेक्स्ट न्यूज़ है RBI लॉन्च्ड उद्गम पोर्टल। ये भी शायद पूछा गया था RBI clerk या फिर पीओ मेंस में। फॉर अनक्लेम्ड डिपॉजिट्स, उद्गम का क्या है full form? Unclaimed deposits gateway to access information. तो जो अनअवेयर और अनक्लेम्ड बैंक डिपॉजिट्स है, बैलेंसेज है करंट और सेविंग्स अकाउंट के फॉर्म में, जो कि 10 वर्षों से एक्सेस नहीं हुए हैं, उसके लिए जैसे एक था ना 100 डेज 100 कैंपेन अनक्लेम्ड डिपॉजिट के लिए था, उसी तरह उद्गम पोर्टल भी जारी किया गया है, जो कि करंट सेविंग अकाउंट 10 वर्षों से ऑपरेट नहीं हुए हैं, उसके लिए उद्गम पोर्टल RBI ने लॉन्च किया। नेक्स्ट है RBI payments transaction limit. RBI ने Monetary policy में डिसाइड किया कि जो ऑफलाइन पेमेंट ट्रांजैक्शन है इसको बढ़ाया जाए। RBI raise small value payment transaction limit in offline mode to rupees five hundred, दो सौ से था, इसे बढ़ा के 500 किया गया विथ इफेक्टिव फ्रॉम 24 अगस्त 2023। इसके ही रिलेटेड न्यूज़ था कि जो यूपीआई लाइट है इसमें जो रेस की RBI ने पेमेंट लिमिट, इसको 200 से बढ़ा के 500 किया है। स्मॉल पेमेंट जो होता है एनसीएमसी के through, national common mobility card या फिर यूपीआई यूनिफाइड पेमेंट इंटरफेस के थ्रू, इस दोनों के तरह जो पेमेंट होता है उसको बढ़ा के किया RBI ने 500, 200 से बढ़ा के। नेक्स्ट है एज पर RBI बीओपी क्वार्टर चौथी तिमाही फिस्कल ईयर 23, तो बीओपी क्या balance of payment data India CAD current account deficit decline to 0.2% of GDP. Bharat का जो करंट अकाउंट डेफिसिट है इसमें 0.2% जीडीपी की डिक्रीमेंट हुई है to the valuation of 1.3 billion US dollar. अभी जो चौथा तिमाही हुआ उस वर्ष का, पिछले वित्त वर्ष का जो चौथा तिमाही यानी कि आखिरी तिमाही हुआ जनवरी फरवरी मार्च, जनवरी फरवरी मार्च 2023 का। नेट फॉरेन पोर्टफोलियो इन्वेस्टमेंट इसमें आउटफ्लो हुआ 1.7 बिलियन का। Net external commercial borrowing to India recorded inflow 1.7 billion dollar. तो ये दोनों भी जारी किया इंडिया के डेट करंट अकाउंट डेफिसिट से रिलेटेड जो डेटा था RBI ने अपने बैलेंस ऑफ पेमेंट में। RBI के गवर्नर कौन है? शक्तिकांत दास। डिप्टी गवर्नर है चार, माइकल देव पात्रा, एम राजेश्वर राव, टी रविशंकर और हाल ही में भी अपॉइंट हुए स्वामीनाथन जानकी रमन। तो ये थे कुछ RBI से related news last 3 month के पार्ट 1। अभी अपकमिंग डेज में और भी वीडियो आएंगे और इस चैनल पे आप स्टैटिक बैंकिंग और करंट banking awareness के प्लेलिस्ट को ज़रूर देखें, काफ़ी हेल्प मिलेगा। इस बार स्टैटिक बैंकिंग के सवाल ज़्यादा पूछ रहा है IBPS banking exams में। So thank you very much.